Hello everybody, welcome to Step Up Lives. आज का वीडियो है data science के BOOTCAMP के बारे में। data science में आपको बताऊं एक बहुत ही ज़्यादा इमर्जिंग फील्ड है और अगर आप देखें 2022, 2023 एंड आगे कुछ आने वाले सालों में हर एक ऑर्गेनाइजेशन एक टेक ऑर्गेनाइजेशन होगी। टेक ऑर्गेनाइजेशन से कहने का मतलब है उनके पास काफ़ी ज़्यादा online accumulated data as well as customers as well as clients का पूरा इंफॉर्मेशन होगा। इसे एनालाइज करने के लिए as well as optimize sales करने के लिए हर किसी को data analytics as well as data science के इंजीनियर्स एज वेल एज लोग एक्सपर्टीज में चाहिएंगे। आज का जो BOOTCAMP निकल के आ रहा है वो Masai School का pay post placement data science bootcamp है, जहां पर अगर आपका प्लेसमेंट 5 लैक्स पर एनम तक नहीं होता है तो आपको कोई भी फीस नहीं देनी होती। यहाँ का जो प्रोग्राम है उसमें आपको फीस जो है आपके कोर्स कंप्लीशन के बाद ही देनी होती है। फटाफट बढ़ते हैं इस BOOTCAMP के बारे में। पार्ट टाइम है, फुल टाइम है, क्या कोर्सेज हैं, क्या मेंटर्स हैं, किन लोगों को ज्वाइन करना चाहिए, क्या आउटकम बनेंगे, क्या प्लेसमेंट्स के सिचुएशंस हैं, एवरेज सैलरीज क्या है, सब कुछ इस वीडियो के अंत तक आपको देखने मिलेगा। अगर आपको वीडियो पसंद आएगा लाइक जरूर करिएगा और दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। सारे लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे, चेक जरूर करिएगा। एक बार आप संतुष्ट हो जाएं उसके बाद इसी प्रोग्राम में अप्लाई करें। Let's quickly get on to the website and there we are on the Masai School dashboard with data analytics bootcamp. अब ये data analytics का BOOTCAMP जो है वो कहेगा कि 5 लाख पर एनम के आपको सैलरी नहीं मिलती तो आपको कोई भी एक रुपया भी उनको जो भी आप ट्रेनिंग में लगा है वो नहीं देना पड़ता। इस BOOTCAMP की खासियत यह है कि एवरेज सैलरी लोगों की 7.6 लैक्स पर एनम तक हो रही है, 90% सक्सेस रेट है on placements and maximum salary 24 lakhs per annum तक गई है। क्योंकि अगर आप सोचेंगे data analytics and data scientist की बहुत ज़्यादा डिमांड है जो कि मार्केट में अवेलेबल नहीं है। फटाफट देखते हैं प्रोग्राम किस तरीके से फंक्शन करता है। अगर आप देखें तो ये प्रोग्राम जो है वो एक पार्ट टाइम प्रोग्राम है, यानी कि 30 वीक्स का प्रोग्राम रहेगा। यहाँ पर से आप अप्लाई कर सकते हैं। क्या ड्यूरेशन है, क्या शेड्यूल है, सब हम आपको बता रहे हैं। 30 वीक्स का प्रोग्राम रहेगा, शाम को 6:45 से 11:30 के बीच में, Tuesday to Saturday as well as 10 AM to 5 PM Sunday को रहता है। इनके जो क्लासेस रहेंगे वो होंगे। 90% प्लेसमेंट रेट्स है जैसे मैंने आपको बताया। मिनिमम क्राइटेरिया क्या है, working professional students graduating in 2022 from any educational background. यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट निकल के आ रहा है कि अगर आप बीटेक हैं या फिर आप बीकॉम हैं या बीएससी भी हैं या फिर एमसीए बीसीए किया हुआ है तो भी आपको रुकने की जरूरत नहीं है। इस प्रोग्राम को डेफिनेटली अप्लाई करिए। पैन कार्ड, आधार कार्ड जरूरी है क्योंकि Pay Post Placement एक एग्रीमेंट के साथ होता है कि अगर आपको जॉब लगती है 5 लाख के बाद तो आपको उन्हें जो फीस है वो किश्तों में देनी होती है, एक साथ भी नहीं देनी होती है। बेसिक 18 टू 28 का एज का जो ब्रैकेट है उनकी रिक्वायरमेंट्स है, यानी एक आपको एक यंग इंडिविजुअल चाहिए जो data science की फील्ड में पूरी तरह स्ट्रीम हो सके और एक लैपटॉप और इंटरनेट कनेक्शन की जरूरत होगी जो एक बेसिक रिक्वायरमेंट होगी। जो भी इंस्ट्रक्टर्स अगर आप देखें तो टॉप कंपनीज से हैं, जहां पर data analytics गूगल जैसे है, ई है, और यहाँ पर से आप क्या-क्या चीज़ें सीखेंगे वीक वाइज उन्होंने पूरा ब्रेकअप दिया है। ANALYTICS है, एडवांस एक्सेल है, स्प्रेडशीट्स है, एसक्यूएल है, टैबलू है, पाइथन है, मशीन लर्निंग है। प्लेसमेंट प्रिपरेशन और मॉक इंटरव्यूज और प्रोजेक्ट्स भी आपको करवाए जाते हैं सो दैट आप प्लेसमेंट क्रैक कर पाएं। क्योंकि कई बार क्या होता है कोर्सेज आपको अच्छी तरह पढ़ा भी देंगे, लेकिन होता यह है कि अगर आपको अच्छी तरीके से प्लेसमेंट के लिए गाइड नहीं किया तो आप फेल हो जाएंगे, आपका प्लेसमेंट नहीं होगा। यहाँ पर से आप क्या-क्या बन पाएंगे एंड ऑफ दिस कोर्स, यानी ML engineer, data engineer, associate product manager, sales analyst, इस तरीके के रोल्स हैं जो आप अप्लाई कर पाएंगे। यहाँ पर एक Pay Post Placement का अग्रीमेंट आपको साइन करना होता है आफ्टर इनिशियल आपका जो इवैल्यूएशन प्रोसेस होता है, जहां पर आपको पढ़ाई के दौरान एक रुपया भी उन्हें नहीं देना होता और 15% जो है आपको एज अ कोर्स फीस उन्हें देना होता है after you achieve 5 lakhs per annum. और ये जो टोटल फीस है इस कोर्स की वो 2 लैक्स रखी गई है और ये एक ईएमआई फॉर्म में स्प्लिट की जाती है जब आपकी जॉब लग जाए, उससे पहले नहीं। फटाफट देख लेते हैं कौन-कौन सी कंपनियों में यहाँ से लोग प्लेस हुए हैं। जैसे आप देखें पेटीएम है, ड्रीम इलेवन है और काफ़ी सारी भारत पे जैसी कंपनियों में प्लेसमेंट हुआ है। एडमिशन प्रोसेस क्या है, मैंने लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है, अप्लाई करिए प्रोग्राम के लिए। एक एडमिशन टेस्ट होता है और एक डॉक्यूमेंटेशन का प्रोसेस होता है जहां से आप रेडी हो जाएंगे पूरे उनके BOOTCAMP में ज्वाइन करने के लिए। काफ़ी सारे एफ ए क्यूज आपके मन में होंगे कि क्या चीज़ें हैं क्या नहीं है, सब कुछ इस डिस्क्रिप्शन वाले लिंक में आपको मिल जाएगा। बहुत सारी चीज़ें ध्यान रखने की है कि एक Pay Post Placement प्रोग्राम आपको एक टेक स्टार्ट देता है to learn and get a job and then pay your fees. काफ़ी सारे प्रोग्राम ऐसे होते हैं जो आपसे फीस पहले ले लेते हैं, आपको आउटकम बेस्ड नहीं देते आउटपुट। इसीलिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप Masai School के data analytics के BOOTCAMP को डेफिनेटली कंसिडर करिए। काफ़ी ज़्यादा प्रचलित है और आपको मदद मिल सकती है आपके करियर में। वीडियो पसंद आया दोस्तों के साथ शेयर करिएगा, like and share, subscribe. Thank you so much and bye bye.